ये दुनिया चुप रहती कब है, कहने दो जो कहती है। नमस्कार, जय हिंद। उपस्थित हूँ एक बार फिर से आपके समक्ष Hindi Sahitya Ka Sankshipt Itihas, और आज भाग है इसका चौथा, ये चौथा वीडियो है, चौथा लेक्चर है। क्लास 11 और 12 की जो कॉमन बुक है Hindi Sahitya Ka Sankshipt Itihas, वहाँ से हम अध्ययन कर रहे हैं और एक एक चीज़ों को बहुत अच्छे से समझते हुए नोट डाउन करते हुए आगे हम चल रहे हैं। ये आपका कंप्लीट है जो नींव बना देगी साहित्य इतिहास की। अनुरोध आपसे वीडियो आपको <coughs> अनुरोध आपसे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना है आपको, अभी शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप में, सभी दोस्तों के साथ। जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ही अच्छा है, सबका फ़ायदा होगा, अपना ये चैनल भी आगे बढ़ेगा। और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कीजिए और उसके बाद में ऑल नोटिफिकेशन लिखा हुआ आता है उस पर क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। इससे पहले हमने क्षितिज का जो नौवां अध्याय है पद्य खंड के अंदर पहला कबीर साहब वाला, उनके परिचय को विस्तार से देखा है। वो वीडियो नहीं देखा तो आप देख लीजिए जो 3 बजे क्लास हुई थी अपने। प्रारंभ करते हैं। देखिए साथियों, परिनिष्ठित कल आपने अपभ्रंश भाषा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, मिश्र बंधुओं का काल, रामचंद्र शुक्ल का काल विभाजन, वो सारी की सारी चीज़ें देखी थी। और आज हम थोड़ी सी और आगे चर्चा करते हैं जिसमें रासो साहित्य आएगा, आगे जैन साहित्य आएगा, वो सारी की सारी चीज़ें हम देखेंगे। जहाँ जहाँ मैं कहूँ कि लिख लीजिए वहाँ आप लिखते चलना। परिनिष्ठित अपभ्रंश भाषा हिंदी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही थी। अपभ्रंश भाषा के कवि अपनी वाणी को सामाजिक, आध्यात्मिक एवं नैतिक विचारों से युक्त करके मानवीय जीवन को क्या सुव्यवस्थित करने की ओर ध्यान दे रहे थे। जो अपभ्रंश भाषा के कवि थे वो अपनी वाणी को क्या सामाजिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से और नैतिक बातों को नैतिक विचार लाते हुए मानवीय जीवन के अंदर स्थापित करने की ओर अग्रसर हो रहे थे, ध्यान दे रहे थे। वहीं हम बात करें आगे तो जन जन को नवीन प्रेरणा प्रदान करके अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर रहे थे। तब यह प्रश्न आता है कि हिंदी का प्रथम कवि किसे कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है कि इसके अनुसार हिंदी का प्रथम कवि कौन था, इसके अनुसार हिंदी का प्रथम कवि कौन था। तो आपको यहाँ से अब मैं जैसे जैसे बताऊँ आपको लिखने के लिए वो लिखते जाना। हिंदी का प्रथम कवि कौन था, ये मुद्दा है उठ जाता है। तो शिव सिंह सेंगर ने अपने ग्रंथ, शिव सिंह सेंगर का ग्रंथ कौन सा, शिव सिंह सरोज, और कब लिखा था ये कमेंट करके बताइएगा, सन मैंने आपको बताया था। गारसाद तासीन ने तो पहला जो भाग था 1839 में लिखा, दूसरा 1847 में लिखा, लेकिन शिव सिंह सेंगर ने कब लिखा था ये आप कमेंट करके बताइएगा। तो हिंदी के प्रथम कवि के रूप में 7वीं शताब्दी के पुष्यदंत या पुणपदंत नामक किसी कवि का नाम लिखा है। तो नोट कीजिए आप, शिव सिंह सेंगर ने, मैं जैसे जैसे बोल रहा हूँ वैसे लिखना आपको। शिव सिंह सेंगर ने अपने ग्रंथ शिव सिंह सरोज में हिंदी का प्रथम कवि पुष्यदंत या पुणपदंत को माना है। शिव सिंह सेंगर ने अपने ग्रंथ शिव सिंह सरोज में हिंदी का प्रथम कवि पुष्यदंत या पुणपदंत को माना है, 7वीं शताब्दी। ये लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। किंतु इस कवि का उल्लेख उल्लेख मात्र मिलता है केवल, अभी तक उसकी कोई रचना उपलब्ध नहीं हुई है। लेकिन अपने को ध्यान रखना, शिव सिंह सेंगर ने पुष्यदंत को कहा। शिव महिम की रचना पुण्यदंत ने की, यहाँ पर माफ कीजिए, पुष्यदंत ने की शिव महिम की। इनका लक्षण ग्रंथ भी था जो अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। अगला देखिए, सरहपा या सरहपाद। राहुल सांकृत्यायन ने 7वीं शताब्दी के सरहपा को हिंदी का प्रथम कवि माना है। एरो डाल के लिखिए, राहुल सांकृत्यायन ने, जैसे मैं बोल रहा हूँ, राहुल सांकृत्यायन ने 7वीं शताब्दी के सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि माना है। शिव सिंह सेंगर ने तो पुष्यदंत को माना है और राहुल सांकृत्यायन ने सरहपाद को माना है, जो कि 7वीं शताब्दी के रहे हैं। इनको हिंदी का प्रथम कवि माना है किसने? राहुल सांकृत्यायन ने। आगे बढ़ते हैं। और ये जो सरहपाद है, ये 84 जो सिद्ध आचार्य थे, सिद्धाचार्यों में से एक हैं सरहपाद। इन्होंने बताया, इन्होंने किन्होंने? सांकृत्यायन साहब ने, कि सरहपाद कवि की कृतियों में अपभ्रंश की अपेक्षा संस्कृत भाषा के तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है। इनकी काव्य चेतना में अनेक ऐसे तत्वों का समावेश है जो भक्ति काल में पल्लवित हुए, अर्थात इनका काव्य भक्ति काल का बीजांकुर था। इनका काव्य, या आपसे यहाँ सवाल पूछा जा सकता है, ध्यान में रखिएगा, नोट नहीं करना, ध्यान में रखिएगा कि भक्ति काल का बीजांकुर किस कवि से माना जाता है? सरहपाद से माना जाता है। किसके अनुसार? राहुल सांकृत्यायन के अनुसार। 84 सिद्धाचार्यों की वाणी का रूप नाथ संप्रदाय से लेकर कबीरदास तक देखा जाता है। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि नाथ संप्रदाय का विकास सिद्ध साहित्य से ही हुआ था। नाथ संप्रदाय का विकास किससे हुआ? सिद्धों के सिद्ध साहित्य से ही हुआ माना जाता है। सरहपा को हिंदी का पहला कवि कहने के पीछे एक अन्य आधार काव्य शैली भी है। ठीक है, सरहपा को पहला कवि किसने कहा? राहुल सांकृत्यायन साहब ने। और पुष्यदंत को किसने कहा? शिव सिंह सेंगर ने, शिव सिंह सरोज के अंदर।
इनका काव्य दोहा और पदों की शैली युक्त था, जिसे परवर्ती कवियों ने अपनाया। उस समय के कवियों ने जो जिस शैली में रचनाएं करते थे वो दोहा और पदों में करते थे मुख्यतः। इन्होंने मुक्त छंद दोहा का अधिक प्रयोग किया। मुक्त छंद दोहा का अधिक प्रयोग किसने किया? अपने सरहपाद ने। इन दृष्टियों से सरहपाद को क्या हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है। कुछ विद्वानों का मत क्या है कि सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि इसलिए नहीं मानते कि इनका काव्य अपभ्रंश साहित्य में लिखा गया तथा दूसरा इस समय हिंदी का कोई प्रसार नहीं था। हिंदी का जो निखार है, ये दूसरे जो इनके आलोचक है, समीक्षा कर, समीक्षा करने वाले जो हैं, वो कहते हैं कि हिंदी का निखार तो 11वीं शताब्दी तक आते आते हुआ था, जबकि सरहपाद 7वीं शताब्दी के सिद्धाचार्य कवि थे, तो उस समय कैसे मान सकते हैं इनको। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने कहा, अपभ्रंश और हिंदी के बीच ऐसी कोई मध्यांतर रेखा नहीं खींची जा सकती है। लिख लीजिए आप, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने कहा कि अपभ्रंश और हिंदी के बीच ऐसी कोई मध्यांतर रेखा नहीं खींची जा सकती है। किसका कथन? गणपति चंद्र गुप्त का। उन्होंने अपने हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, लिख लीजिए नोट करके, पूछा जाएगा आपसे कि हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास लिख के सामने लिख लीजिए डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त। अब देखिए गणेश जी कोई भी काम करते हैं ना लिखने का, वो बिल्कुल वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ, वैज्ञानिक तथ्यों के साथ में करते हैं। तो डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने क्या लिखा? हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। नोट कर लीजिए, कई बार पूछा गया है, ठीक है। भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता शालिभद्र सूरी। लिखिए भरतेश्वर बाहुबली रास और सामने डैश लगा के लिख लीजिए शालिभद्र <coughs> सूरी। यह भी कई बार रचना पूछी गई है, इंपॉर्टेंट है। भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता कौन है? शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। एक फैक्ट और लिख लीजिए, गणपति चंद्र गुप्त ने, गणपति चंद्र गुप्त ने शालिभद्र शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। ठीक है, गणपति चंद्र गुप्त ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? शालिभद्र सूरी को। शिव सिंह सेंगर ने किस किसको माना है? आ, अपने पुष्यदंत को। ठीक है, और राहुल सांकृत्यायन ने किसको माना हिंदी का पहला कवि? सरहपाद को। उम्मीद करता हूँ याद हो गए होंगे तीनों। तो किसने किसको प्रथम कवि माना है, नाम दे के पूछे जाएंगे आपको, तो ध्यान में रखना है। कुछ विद्वान अमीर खुसरो को तथा कुछ विद्यापति को हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं, लेकिन कुछ विद्वानों ने अमीर खुसरो और विद्यापति को 12वीं शताब्दी के कवि कहकर अस्वीकार कर दिया, नेगलेक्ट कर दिया।
मिश्र बंधुओं ने अपने हिंदी नवरत्न में लिखा, महाकवि चंद बरदाई वास्तव में हिंदी के प्रथम कवि है। अब देखिए अगला चौथा बिंदु क्या आ जाता है, लिख लीजिए। मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न में, मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न में चंद बरदाई को हिंदी का प्रथम कवि माना है। मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न में महाकवि को, माफ कीजिएगा, हिंदी नवरत्न में चंद बरदाई को हिंदी का प्रथम कवि माना है। नोट करके लिख लीजिए ये लाइन भी। चंद बरदाई की रचनाओं में प्रौढ़ता एवं छंद विधान का अनुसरण किया गया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मानना है कि चंद बरदाई हिंदी के प्रथम कवि हैं एवं इनकी रचना पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य। ऐसे कैसे लाइन लिख लीजिए। देखिए हिंदी का प्रथम महाकाव्य पूछा जाए तो पृथ्वीराज रासो। अब आपको शुरू से लिख लीजिए आचार्य, क्योंकि इनका शुक्ल साहब को ज़्यादा वरीयता दी जाती है। आचार्य शुक्ल ने चंद बरदाई को हिंदी का प्रथम कवि माना है। आचार्य शुक्ल ने चंद बरदाई को हिंदी का प्रथम कवि माना है तथा इनकी रचना, इनकी रचना क्या, पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना है। लिख लिया, आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी का साहित्य, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा 1938 में। अब देखो रामकुमार वर्मा ने क्या लिखा, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास कब लिखा, 1938 में लिखा। अब सर याद कैसे करें इनको, तो देखिए राम के कुमार कौन थे, राम के कुमार कौन थे, लवकुश। राम के, राम के जो बेटे कौन थे, लवकुश थे कुमार। उन्होंने क्या की थी, राम की क्या की थी, आलोचना की थी जंगल में कि हमारे पिताजी छोड़ गए हमें, कौन है हम नहीं जानते राम कौन है। तो जंगल में छोड़ने के बाद में <coughs> तो राम के कुमारों ने राम की क्या की थी, आलोचना की थी। तो इसी प्रकार आपको याद रख लेना है कि हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास कौन, किसने लिखा, रामकुमार वर्मा ने। कब लिखा, 1938 में। अगर ईमानदारी से जुड़े रहे ना तो सारा का सारा मैटर खोपड़ी में घुस जाएगा आपके। बस आपको यही करना है। मैं आपको श्रेष्ठ से श्रेष्ठ देने का प्रयास कर रहा हूँ, तो आपको भी प्रयास करना है अपने इस चैनल को, अपने इस परिवार को और बड़ा बनाना है। प्रयास करेंगे जल्दी ये पचास हज़ार एक लाख तक पहुँचे। आपको लाइक करते रहना है हमेशा, शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ ग्रुप के अंदर, और जो भी साथी मिले तैयारी करने वाला उसे बोलो कि Kavi Aadi Ganesh जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करो, वहाँ श्रेष्ठ सामग्री मिल रही है जैसा कि आपको पता ही है। उन्होंने बताया, उन्होंने किन्होंने, रामकुमार साहब ने बताया कि स्वयंभू हिंदी का प्रथम कवि है। देखिए रामकुमार वर्मा ने आलोचनात्मक इतिहास लिख दिया, लेकिन रामकुमार वर्मा ने, नोट कीजिए आगे लाइन एरो लगा के लिख लीजिए, <coughs> रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना है। रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का क्या माना है? प्रथम कवि माना है। लिख लीजिए, क्योंकि अपभ्रंश के कवियों की लेखनी काव्यमयी हो उठी थी, शैली में शैली भी सरस और प्रवाह पूर्णता के कारण लोकप्रिय हो रही थी, जिसका प्रभाव भक्ति पर पड़ा। किंतु अंत में हिंदी साहित्य के प्रथम कवि के रूप में सरहपा को ही माना गया। जो सार्व सर्वमान्य मत है वो हिंदी का प्रथम कवि किसे मानते हैं? सरहपा को मानते हैं या सरहपाद को मानते हैं, जिसके बारे में राहुल सांकृत्यायन ने कहा था। सब सबसे जो मानक नाम है वो सरहपा का आता है। ठीक है, किसी का भी नाम नहीं आए, राहुल सांकृत्यायन का भी नाम नहीं आए, रामकुमार वर्मा का भी नाम नहीं आए, शुक्ल का भी नहीं नाम आए, तो पूछ लिया जाए हिंदी का प्रथम कवि कौन, तो सरहपा या सरहपाद। ठीक है, और नाम देके पूछे तो आपको याद रखना ही है, क्योंकि उनकी भाषा एवं काव्य शैली के उदाहरणों से स्वतः ही इसका उत्तर मिल जाता है और ये स्पष्ट हो जाता है कि सरहपाद की भाषा अपेक्षाकृत हिंदी के अधिक निकट है। सरहपाद जी का ये है, ये जह मन पवन न संचरई रवि शशि ना है पवेश, तो ये हिंदी के निकट लगती है इनकी शब्दावली, इस वजह से इनको सर्वमान्य मत यह है कि सरहपाद क्या है, हिंदी के प्रथम कवि, हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं साहब। ठीक है मामला। इस उदाहरण से अपभ्रंश भाषा में संस्कृत के तत्सम शब्दों की प्रवृत्ति पाई गई, जो आगे चलकर हिंदी भाषा के शब्द है जो बने, जैसे कि चित्त हो गया यहाँ पर, ठीक है, बसंत, ये सारे किसे पवन, मन, रवि, शशि, इस वजह से कहा कि ये ये हिंदी की ज़्यादा निकट हो तो ये है। मन, पवन, रवि, शशि, वट, चित्त। राहुल जी ने, राहुल सांकृत्यायन ने सरहपा का समय सात सौ उनहत्तर माना है, सेवन सिक्स नाइन। ये भी पूछा जा सकता है, नोट कर लीजिए अंडर एरो लगा के। राहुल जी ने सरहपा या सरहपाद का समय सेवन सिक्स नाइन ईस्वी माना है, ये भी कई बार पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। ठीक है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा भी सातवीं शताब्दी से ही सिद्धों की रचनाओं को भाषा का प्रारंभिक रूप मानते हैं। इसमें <coughs> दोहा शैली का विकसित रूप मिलता है। सिद्धाचार्यों के इस प्रकार के साधनात्मक दोहे नाथ संप्रदाय में कबीरदास के हठयोग तथा हठयोग का हठयोग तक का मूल सिद्ध करते हैं कि वास्तव में यहाँ पर यही जो संप्रदाय ये चलता था। अब आगे बढ़ते हैं हम।
नोट हेडिंग लगा लीजिए, आदिकालीन साहित्यिक भाषा का स्वरूप। आदिकालीन साहित्यिक भाषा का स्वरूप हेडिंग लगा लीजिए और एरो लगा लीजिए, जहाँ भी नोट्स बनाना होगा मैं आपको बता दूंगा। आदिकाल की मूल भाषा अपभ्रंश ही साहित्यिक भाषा के रूप में उभर कर आ रही थी। पूछ लिया जाए आदिकाल की मूल भाषा जो अपभ्रंश भाषा थी वही थी, और यही क्या है साहित्यिक लैंग्वेज के रूप में, एक लिटरेचर लैंग्वेज के रूप में उभर कर है जो सामने आ रही थी। अपभ्रंश की साहित्यिक सामग्री की विवेचना करें तो हमें चार रूप मिलते हैं। कौन कौन से? लोक भाषा में लिखित अपभ्रंश साहित्य, शुरुआत में लोक भाषा में लिखित अपभ्रंश अपभ्रंश साहित्य हो गया एक। दूसरा राजस्थानी मिश्रित अपभ्रंश साहित्य हो गया, मैथिली मिश्रित अपभ्रंश साहित्य हो गया और खड़ी बोली मिश्रित देशी भाषा साहित्य हो गया। तो आप लिख लीजिए अपभ्रंश की साहित्यिक सामग्री के चार रूप। आदिकाल में अपभ्रंश की साहित्यिक जो सामग्री है उसके चार रूप। आदिकाल में अपभ्रंश की साहित्यिक सामग्री के चार रूप। पहला लोक भाषा में लिखित अपभ्रंश साहित्य जो लोक भाषा में लिखा गया। दूसरा जिसमें राजस्थानी मिश्रित अपभ्रंश हो, जिसमें राजस्थानी के शब्द जो मिले जुले मिले। तीसरा मैथिली मिश्रित अपभ्रंश हो गया। और चौथा खड़ी बोली मिश्रित, खड़ी बोली हिंदी कह सकते हैं जैसे हम। अब इसमें सबसे पहले आता है अपने अपभ्रंश साहित्य। ये देखते हैं इसमें क्या कुछ लिखा गया। लोक भाषा अपभ्रंश पुरानी हिंदी का पूर्ववर्ती रूप है। लोक भाषा जो अपभ्रंश है ना, पुरानी हिंदी का पूर्ववर्ती रूप, उससे पहले का रूप है। इस इसे अपभ्रंश के कवियों ने क्या जनमास जनमानस में नवीन उदार भावनाओं का संचार करने के लिए अपनी आध्यात्मिक भावनाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए काव्य की रचना की। इसमें अपभ्रंश भाषा उस समय विभिन्न रूपों में प्रकट हो रही थी, जैसे पहले लौकिक अपभ्रंश, दूसरी परवर्ती अपभ्रंश जिसे अवहट्ट भी कहते हैं, एरो लगा के लिख लीजिए, परवर्ती अपभ्रंश जिसे अवहट्ट भी कहते हैं, परवर्ती अपभ्रंश जिसे अवहट्ट भी कहते हैं। तीसरी क्षेत्रीय भाषा की अपभ्रंश जिसे राजस्थानी डिंगल का नाम दिया गया। लौकिक अपभ्रंश का साहित्य जिसके अंदर सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य और नाथ साहित्य। लौकिक अपभ्रंश का साहित्य कौन सा है? सिद्ध, जैन और नाथ, ये लौकिक अपभ्रंश के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं साहब।
हेडिंग डाल लीजिए सिद्ध साहित्य। सबसे बात पहले बात करते हैं सिद्ध साहित्य की। हेडिंग डाल लीजिए साथियों, सिद्ध साहित्य। सिद्ध साहित्य में देखिए राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है। पूछ लिया जाए चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किसने किया है, तो राहुल सांकृत्यायन ने। सिद्ध साहित्य जहां भी आपने हेडिंग डाली उसके नीचे एरो लगा के लिख लीजिए, राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है। लिख लिया। इसके बाद में मैं कहूँ वही लिखना है। इन सिद्धों का मूल लक्ष्य अपने साहित्य को जनभाषा में लिखकर क्या सर्वसाधारण जन तक पहुंचाना था। इनके साहित्य में बौद्ध धर्म के वज्रयान तत्व का बाहुल्य था। लिख लीजिए सिद्धों के, एरो लगा के लिखिए, सिद्धों के साहित्य में बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा के तत्व का बाहुल्य था। लिख लिया। आगे देखिए, सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि निम्नलिखित हैं। अब नीचे हेडिंग डालिए आप, सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि। सिद्ध साहित्य चल रहा है तो हेडिंग, हल्की सी हेडिंग डाल लीजिए, सिद्ध साहित्य के साहित्य के प्रमुख कवि, सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि। ठीक है, सबसे पहला नाम आता है सरहपाद, जिसको सर्वमान्य मत है कि ये हिंदी का पहला कवि है, और वैसे नाम लेके बोला जाए तो इसको हिंदी का पहला कवि किसने कहा? राहुल सांकृत्यायन साहब ने कहा था। और राहुल सांकृत्यायन का अपन ने अध्याय भी पढ़ा था, एक वृतांत पढ़ा था, कौन सा? लहासा की ओर, सेकंड चैप्टर जो था अपने क्षितिज के अंदर नाइन्थ क्लास में। ठीक है, सरहपाद, सरहपाद लिख लिया आपने। सरहपाद इस समय के सबसे प्रमुख सिद्ध माने जाते हैं, जिनका समय सात सौ उनहत्तर है। सरहपाद के सामने लिख लीजिए सेवन सिक्स नाइन ईस्वी। इनके द्वारा बत्तीस ग्रंथों की रचना की, एरो लगा के लिख लीजिए, बत्तीस ग्रंथों की रचना की गई। सरहपाद का विवरण चल रहा है, बत्तीस ग्रंथों की रचना की गई। जाति के ब्राह्मण थे। इसके द्वारा रचित दोहा कोश और चर्यापद प्रसिद्ध है। ग्रंथों नीचे लिख लीजिए, सरहपाद रचित ग्रंथ जिसमें दोहा कोश आ जाएगा और चर्यापद। ये कई बार पूछा गया है कि दोहा कोश और चर्यापद की रचना करने वाले कौन है? सरहपाद है। दोहा कोश और चर्यापद की रचना करने वाले कौन है? सरहपाद है। इन्होंने क्या पाखंड और आडंबरों का घोर विरोध किया तथा गुरु को सबसे पूज्य माना। गुरु को सबसे पूज्य माना, एरो करके लिख लीजिए, सरहपाद ने गुरु को सबसे पूज्य माना, यह प्रवृत्ति में पूछे जाते हैं। इनका कहना है कि सहज भोग मार्ग जीव को महासुख की ओर ले जाता है। लिख लीजिए <coughs> ये लाइन।
एरो करके लिख लीजिए, सहज भोग मार्ग जीव को महासुख की ओर ले जाता है, ये कथन किसका है? तो पूछ लिया जाए तो आप क्या बोलोगे? सरहपाद का है। बहुत महत्वपूर्ण है। सहज भोग मार्ग जो है जीव को महासुख की ओर लेके जाता है, मतलब आसानी से जो भोग करें, सहज भोग बिना विशेष कोई अलग से जुगाड़ लगाए हुए, वो जो भोग करे, वो जो मार्ग है, वो जो रास्ता है, वो जीव को क्या महासुख की ओर, आनंद की ओर ले जाता है। इनकी भाषा सरल एवं गेय थी, इसलिए भावों में सहज प्रवाह मिलता है। दक्षिण मार्ग को छोड़कर वाम मार्ग का उपदेश दिया। एरो करके लिख लीजिए, सरहपाद ने दक्षिण मार्ग को छोड़कर वाम मार्ग का उपदेश दिया। ठीक है, और उदाहरण मैंने आपको लिखवा दिया था उस दिन कि नाद न बिंदु न रवि न शशि मंडल, ये बहुत प्रसिद्ध है, इसलिए कई बार पूछा जाता है, ये ऊपर वाली लाइन दे दी जाती है। किसके द्वारा कृत है? सरहपाद के द्वारा कृत है। नाद न बिंदु न रवि न शशि मंडल, चिय राय साहब मुकल, अजुरे उजु छाड़ी माँ लेहू रे बंक, निहे बोहिया जाहू रे लांक। कवि कवि सरहपाद की इस भाषा से लगता है कि ये हिंदी के निकट थी। इसमें अपभ्रंश का भी पूर्ण प्रभाव है। इनके काव्य में अंतः साधना पर जोर दिया गया है। एरो करके लिख लीजिए, सरहपाद के काव्य में अंतः साधना पर जोर दिया गया है। देखिए साथियों, जो परवर्तियों वाले सवाल आएंगे ना, तो आपको इसी तरीके सवाल आएंगे, तभी मैं आपको एक एक चीज़ लिखवा रहा हूँ। एरो करके लिख लीजिए, सरहपाद के काव्य में अंतः साधना पर जोर दिया गया है, अंतः साधना पर जोर देखने को मिलता है। पंडितों को फटकार एवं शास्त्रीय मार्ग का खंडन किया है। ये भी लिख लीजिए, पंडितों को फटकार को छोड़ दीजिए, बोले एरो करके लिख लीजिए, सरहपाद ने शास्त्रीय मार्ग का खंडन किया है। सरहपाद ने शास्त्रीय मार्ग का खंडन किया है। देखिए, पंडिये सौल संत बस खाणनई, देह ये बुद्ध बसंत जाणई, अमणा गमन णेति नबी खंडिये तो विणी लज हऊ पंडिये। ये पंडितों के बारे में लिखा, शास्त्रीय मार्ग का खंडन किया है। दूसरा लिखिए, पहले सरहपाद हो गए सिद्धों के अंदर, दूसरे प्रमुख आते हैं सबरपा। शबरपा लिख लीजिए नाम शबरपा। शबरों का सा जीवन यापन करने के कारण इनका नाम शबरपा कहे जाने लगा। चरियापद इनकी प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, प्रसिद्ध रचना चरियापद। ये क्षत्रिय कुल के थे। सरहपाद से इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। ठीक है, सरहपाद से इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था, यानी कि शबरपा के गुरु कौन? सरहपा। इन्होंने सहज जीवन पर बल देकर माया मोह का क्या किया? विरोध किया। हेरी ये मेरी तैला वाडी खसमे समतुल्ला, ये लिख लीजिए आप लाइन, हेरी ये मेरी तैला, हेरी ये मेरी तैला वाडी खसमे समतुल्ला, किसका कथन है?
शबरपा का। किसने लिखा ये? शबरपा ने। तीसरा लिखिए लुईपा, तीसरा लिखिए लुईपा, ये शबरपा के शिष्य थे। लिख लीजिए इस चीज को, पूछा जा सकता है लुईपा किसके शिष्य थे, तो शबरपा के शिष्य थे। जाति से कायस्थ थे, ये नहीं लिखना है, किंतु इनकी प्रबल साधना देखकर उड़ीसा के राज राजमंत्री इनके शिष्य बन गए। चौरासी सिद्धों में इनका ऊंचा स्थान है, ठीक है, लुईपा का। कौवा तरुवर पंच विडाल चंचल चिए पैठा काल, वेरी इंपॉर्टेंट, लिखिए इस लाइन को लिख लीजिए आप। लुईपा, ये पंक्ति कई बार पूछी गई है। कौवा तरुवर पंच विडाल चंचल चिए पैठा काल, किसकी है? लुईपा की है। चार नंबर पर लिखिए डोडिम्पा, यहाँ पर डोम्बिम्पा लिखा हुआ है लेकिन यह है डोडिम्पा है, और डोम्बिम्पा भी देखने को मिल सकता है, ध्यान में रखिएगा। ये जाति के क्षत्रिय थे, ठीक है। लुईपा कायस्थ जाति के थे और ये क्षत्रिय थे। इनका समय 840 ईस्वी के लगभग माना जाता है। डोडिम्पा के आगे लिख लीजिए 840 ईस्वी के यहाँ पर माना जाता है। इनके गुरु का नाम <coughs> विरूपा था। गुरु का नाम, गुरु लिख के लिख लीजिए विरूपा। इनके प्रसिद्ध ग्रंथ डोम्बी गीतिका व योगचर्या विशेष प्रसिद्ध है। तो ग्रंथ लिख के नाम लिखा हुआ है ऊपर, डोबिम्पा या डोडिम्पा, ग्रंथ लिख के लिख लीजिए डोम्बी गीतिका और हो जाएगा योगचर्या, योगचर्या। और यहाँ जो ये डोम्बी गीतिका ग्रंथ है इसके अनुसार हम कह सकते हैं डोडिम्पा जहाँ भी लिखा हुआ आता है वो सही नहीं, क्योंकि ये अपने बोर्ड के अंदर किताब चलती है अपने क्लासों में, तो यहाँ पे जो लिखा है वो सही, तो आपको नाम यही रखना है डोम्बिम्पा, डोम्बिम्पा ये नाम याद रखना है। गंगा जमुना माजरे बहर नाई, गंगा जमुना माजरे बहर नाई, ये लाइन भी लिख लीजिए, डोडिम्पा डोबिम्पा से जुड़ी हुई है। आगे के सिद्धों में हम देखते हैं तो कणप्पा, आगे कौन से सिद्ध का नाम है? कणप्पा। सरपात से शुरू हुई है शबरपा, फिर लुईपा, फिर डोमिम्पा, फिर ये कणप्पा। ये ब्राह्मण वंश के थे। लुईपा कायस्थ थे और डोमिम्पा क्षत्रिय थे। कणप्पा क्या थे? ब्राह्मण वंश के थे। इनका समय 820 ईस्वी, तो लिख लीजिए कणप्पा ब्राह्मण वंश, समय 820। इनका जन्म कर्नाटक में हुआ, ये नहीं लिखना, किंतु ये बिहार क्षेत्र में रहे। गुरु का नाम जालंधरपा। अब देखिए ये जितने भी सिद्ध यहाँ पर आ रहे हैं सिद्धों के नाम, सबके आगे पापा जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो ध्यान में रखिए। गुरु का नाम लिख लीजिए, जालंधरपा था। कणप्पा के गुरु का नाम जालंधरपा था। इन्होंने रहस्यपरक बातों को बड़े दार्शनिक ढंग से प्रस्तुत किया। एरो लगा के लिख लीजिए, कणप्पा ने रहस्यपरक बातों को बड़े दार्शनिक ढंग से प्रस्तुत किया तथा शास्त्रीय परंपरा एवं रूढ़ियों का खंडन किया। तो ये शास्त्रीय परंपरा को छोड़ दीजिए, ये जरूर लिख लीजिए, रहस्यपरक बातों को बड़े दार्शनिक ढंग से प्रस्तुत किया। आगम बे पुराणे पंडित मान वहती, ये लिखो तो लिख लो, नहीं तो कोई जरूर नहीं उतना इसका। अगला है, अगला है अपना कुक्कुरिप्पा। कौन अगला? कुक्कुरिप्पा। ये कपिल वस्तु के ब्राह्मण थे, चरपटिया इनके गुरु थे। ये लिख लीजिए, कुक्कुरिप्पा के गुरु चरपटिया। उन्होंने सोलह ग्रंथों की रचना की। ये सहज जीवन के समर्थक थे, ये सहज जीवन के समर्थक थे। हांद निवासी खमण बता रहे, हांद निवासी खमण बता रहे, लिख कर लिख लीजिए कुक्कुरिप्पा। ये अच्छी पंक्ति है, हांद निवासी खमण बता रहे। अब देखिए सिद्ध साहित्य की विशेषताएं, सभी विशेषताएं हैं जो ये ऊपर हेडिंग डाल लीजिए, सिद्ध साहित्य की विशेषताएं एवं परवर्ती काव्य पर इनका प्रभाव। सिद्ध साहित्य की जो विशेषताएं लिखी हुई है वो आपको सभी लिखनी है। विशेषताओं से जुड़ा हुआ, परवर्तियों से जुड़ा हुआ सवाल सौ प्रतिशत पूछा जाता है। सिद्धों की रचना से पता चलता है कि इनकी काव्य शैली संध्या या उलटबांसी शैली की थी। अब आपको कहाँ से लिखना है, एक नंबर लगा लीजिए सिद्ध साहित्य की विशेषताओं में। इनकी काव्य शैली या सिद्धों की काव्य शैली संध्या या उलटबांसी शैली थी, जिसका सामान्य अर्थ उल्टा अर्थ लगता है, उल्टा अर्थ। तो सिद्धों की काव्य शैली संध्या या उलटबांसी थी, संध्या शैली संध्या या उलटबांसी थी, ठीक है। दूसरी लिख लो, अंतः साधना पर जोर दिया। सिद्धों ने किस पर जोर दिया? अंतः साधना पर जोर दिया। तीसरी विशेषता है रहस्य मार्गियों की साधना पद्धति अपनाई। रहस्य मार्ग की जो साधना है इस पद्धति को इन्होंने अपनाया सिद्धों ने। वारुणी प्रेरित, चौथी है वारुणी प्रेरित अंतः साधना पर जोर दिया। लोक विरुद्ध एवं आडंबरों का खंडन किया। और पांचवें उपदेश परक साहित्यिक रचनाएं थी। इनकी रचनाओं में उपदेश परक जो रचनाएं थी वो उपदेश परक थी सभी की सभी। <coughs> लिख लीजिए ये भी उपदेश परक साहित्यिक रचनाएं थी। छठी विशेषता है लिखनी है ये भी, प्रतीक मूलक एवं विरोध मूलक प्रतीकों से काव्य साधना की। प्रतीक मूलक एवं विरोध मूलक प्रतीकों के साथ में विरोध मूलक जो प्रतीक थे विरोध वाले, उनसे क्या इन्होंने क्या की, काव्य साधना की। तो ये था अपने सिद्धों का वर्णन। अब आगे थोड़ा सा और देखते हैं सिद्धों के बारे में।
इस प्रकार सिद्ध साहित्य न केवल महत्वपूर्ण रहा अपितु उनका प्रभाव क्या रहा, परवर्ती भाषा साहित्य पर भी पड़ा। बाद में जो भाषा जिस भाषा का साहित्य है उस पर भी इनका प्रभाव देखने को मिलता है। सिद्धाचार्यों के काव्य का सीधा प्रभाव संत साहित्य पर पड़ा। कर्मकांडों की निंदा, आचरण की शुद्धता, संधा भाषा या उलटवासियाँ, रहस्यमय उक्तियाँ, रूपक एवं प्रतीक विधान शब्दावली का प्रयोग हम भक्तिकाल के संत कबीर के साहित्य में देखते हैं। तो देखिए यहाँ सिद्ध साहित्य, जो सिद्धों का साहित्य है, इसका प्रयोग हम जो प्रभाव है हम आगे कहाँ जाकर देखते हैं, कबीर के साहित्य में देखने को मिलता है। यहाँ पर भी उलट भाषा, संधा, रहस्यमयी प्रतीक, ये सारी की सारी चीज़ें देखने को मिलती है भक्तिकाल के। तो दोहा और गीत शैली भक्तिकाल की विशेषता बन गई थी। तो दोहा और गीत शैली किस काल किस काल की विशेषता थी, भक्तिकाल की। इसका प्रभाव नाथ साहित्य पर भी पड़ा, क्योंकि योग साधना सिद्धों की परंपरा लगती है। लिख लीजिए नोट करके। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा भक्तिवाद पर सिद्धों का प्रभाव है। इस लाइन को लिख लीजिए। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा भक्तिवाद पर सिद्धों का प्रभाव है। इनके साहित्य की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण देन यह है कि आदिकाल की प्रमाणिक सामग्री प्राप्त हुई है। आदिकाल की प्रमाणिक जो सामग्री मिलती है वो हमें कहाँ से मिलती है, सिद्धों के यहाँ से मिलती है। तो ये हो गया अपने कंप्लीट सिद्ध साहित्य, जिसमें सरपा हो गया, शबरपा हो गया, लोईपा हो गया, कणप्पा हो गया, कुकुरिप्पा हो गया, और इनकी जो विशेषताएं हो गई क्या कुछ थी और कहाँ से क्या कुछ सवाल बनता है। प्रथम कवि राहुल सांकृत्यायन ने किसको कहा, रामकुमार वर्मा ने किसको कहा, रामकुमार वर्मा ने कौन सा इतिहास लिखा, आलोचनात्मक इतिहास अड़तीस के अंदर लिखा, ये तमाम चीज़ें हो गई। तो आज के इस वीडियो में हम इतना ही देखेंगे। कल के वीडियो में हम देखेंगे जैन साहित्य और उसके बाद का साहित्य। अनुरोध आपसे फिर पुनः वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं किया अभी तक तो शेयर कर दीजिए, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। एक एक चीज़ लिखते रहे मेरे साथ, ईमानदारी से अगर जुड़े रहे तो आपका <coughs> हिंदी का सिस्टम तो है बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ना आपको, कोशिश यह करें हर साथी जो देखने वाला दस पंद्रह दस पंद्रह लोगों को जोड़ता रहे। फिर मिलता हूँ।